हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम Jagdeep है और आज के लेक्चर में हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी अप्रोच के बारे में। ठीक है, पिछले वीडियो में हमने इंडिफरेंस कर्व्स के मीनिंग को जाना था, उसके बेसिक्स थोड़े से समझे थे, थोड़ा सा बैकग्राउंड समझा था। इस वीडियो में हम इंडिफरेंस कर्व को डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि इस साल मैं बहुत सारे क्विजेस और नोट्स जो है वो रिलीज़ करूँगी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स पे। ठीक, तो बच्चों चलते हैं लेक्चर में। इस वीडियो में हम इंडिफरेंस कर्व का जो डायग्राम है उसके ऊपर फोकस करने वाले हैं। इंडिफरेंस कर्व्स क्या होते हैं, इसका एक छोटा सा रिकैप। ठीक है, सो इंडिफरेंस कर्व्स जो है एक लोकस है किस चीज़ का, उन पॉइंट्स का या उन कॉम्बिनेशंस का दो कमोडिटीज़ के जो कंज्यूमर को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन देते हैं। अगर आपको याद हो तो हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि जो यूटिलिटी अप्रोच है, ऑर्डिनल मेजरमेंट जो हम स्टडी करते हैं, इसमें एक कंज्यूमर अपनी प्रेफरेंसेस को स्केल दे सकता है, रेट कर सकता है। सो इंडिफरेंस कर्व को ऑल्टरनेटिवली हम कैसे लिख सकते हैं, ये जो है सेकंड मीनिंग है या सेकंड डेफिनेशन आप इसे कह सकते हैं। पहली डेफिनेशन पिछले वीडियो में दी है। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे, इंडिफरेंस कर्व क्या है, a locus of points that shows such combinations of two commodities that yield same satisfaction, किसको, कंज्यूमर को। ठीक है, अभी हमने स्केड्यूल एक बना रखा है इंडिफरेंस कर्व का। हमारे पास कॉम्बिनेशंस है ए से ई तक, दो कमोडिटीज़ हैं चॉकलेट्स एंड पिज़्ज़ा। चॉकलेट में एस आना चाहिए, ठीक है, तो chocolates and pizzas. So combination A में कंज्यूमर के पास 20 चॉकलेट्स हैं और एक पिज़्ज़ा स्लाइस है। कॉम्बिनेशन बी में कंज्यूमर चॉकलेट्स कम करके 14 पर आ रहा है, जबकि पिज़्ज़ा में उसने एक स्लाइस ऐड की है। कॉम्बिनेशन सी में कंज्यूमर फिर से 4 चॉकलेट्स गिव अप कर रहा है एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस के लिए। कॉम्बिनेशन डी में कंज्यूमर ने 2 चॉकलेट्स जो है सैक्रिफाइस किए हैं एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस के लिए। और कॉम्बिनेशन ई में दोबारा से कंज्यूमर ने एक चॉकलेट जो है सैक्रिफाइस की है, गिव अप की है एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस के लिए। तो ये जो हमने अभी ट्रेंड देखा है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं एमआरएस, यानी कि मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन। ठीक है, एमआरएस के ऊपर एक प्रॉपर वीडियो होगी, मैं ज़्यादा डिटेल में एमआरएस यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करने वाली हूँ, अगली वीडियो के लिए रेडी रहिएगा।
अब हम क्या कर रहे हैं इस वीडियो में, हमें इंडिफरेंस कर्व को डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करना है, है ना। तो लेट्स बिगिन। हम ये सारे जो कॉम्बिनेशंस हैं इनको हम इस पर्टिकुलर ग्राफ में प्लॉट करते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है कॉम्बिनेशन ए, जहाँ पे कंज्यूमर के पास 20 चॉकलेट्स हैं और एक पिज़्ज़ा है, तो लगभग यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन आ जाएगा। कॉम्बिनेशन बी में कंज्यूमर के पास 14 चॉकलेट्स हैं और लगभग दो पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं। सो 14 मेरे ख्याल से लगभग कहीं पर आसपास में यहाँ पर आएगा, ए इधर, ठीक। कॉम्बिनेशन सी में कंज्यूमर के पास 10 चॉकलेट्स हैं और तीन पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं। सो 10 जो है वो लगभग यहाँ पर आ जाएगा। मेरे स्केल्स थोड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं। कॉम्बिनेशन मैं इनके नाम भी लिख चलती हूँ साथ साथ में। So this is A, this is B, this is C. Combination D में eight chocolates and four pizza slices. So ये तो सिंपल है, ये यहाँ पर आ गया। और कॉम्बिनेशन ई में सात chocolates and five pizza slices. So seven chocolates maybe somewhere here and five pizza slices. ठीक है, थोड़ा सा वेग बनेगा जब आप इसे अपने टेक्स्ट बुक, जब आप इसे अपने नोटबुक में बनाएंगे तो ये थोड़ा सा अच्छा बन जाएगा। ठीक है, ये लगभग कुछ आ, ऐसा बनना चाहिए, तब ये थोड़ा प्रेजेंटेबल लगता है, बट क्योंकि मेरे पास स्केल्स नहीं है तो ये बहुत अच्छा नहीं लग रहा है। ठीक, तो ये जो है इसे हम बोलते हैं इंडिफरेंस कर्व IC। अब कॉम्बिनेशन ए में क्या था हमारे पास, कितने चॉकलेट्स, 20 चॉकलेट्स एंड कितने pizza slices, 1 pizza slice. Combination B में हमारे पास है 14 chocolates and 2 pizza slices. Combination C में हमारे पास है 10 chocolates and 3 pizza slices. Combination D में हमारे पास है 8 chocolates and 4 pizza slices और कॉम्बिनेशन ई में हमारे पास है 7 chocolates and 5 pizza slices. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सारे जो पॉइंटर्स हैं A B C D E, ये सारे जो कॉम्बिनेशंस हैं इनमें कंज्यूमर को किसी भी एक पर्टिकुलर, मान लो हम कॉम्बिनेशन बी की बात करते हैं, ठीक है, सो कॉम्बिनेशन बी कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से लगभग यहाँ तक, ठीक, ये कॉम्बिनेशन बी है। इसी तरह से अगर हम कॉम्बिनेशन डी की बात करें तो ये कॉम्बिनेशन डी कुछ इस तरह का है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, है ना। तो हर कॉम्बिनेशन, भले वो कॉम्बिनेशन बी हो या कॉम्बिनेशन डी हो, कंज्यूमर को एक ही लेवल का सेटिस्फैक्शन यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। क्योंकि कंज्यूमर को एक ही तरीके की खुशी मिल रही है या एक ही लेवल का सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, consumer is indifferent, indifferent amongst any of these combinations. उसे कॉम्बिनेशन ए मिल जाए या कॉम्बिनेशन ई मिल जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो फिर भी इसी आईसी कर्व पर रहेगा, ठीक। अब ये जो हमारे वेरियस कॉम्बिनेशंस थे, कौन से, ये वाले ए बी सी डी ई, तो इन कॉम्बिनेशंस को हम क्या बोलते हैं, ये मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, all these combinations are called indifference set, ठीक है। तो इस तरह से जो है हम ये डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आपको इसे एक्सप्लेन करना है एग्जाम में, तो आप इसे कैसे एक्सप्लेन करेंगे? In the above diagram we have chocolates on the y axis and pizza slices on the x axis, ठीक है। We can see that consumer is indifferent between all these combinations from A to E because all of these combinations are providing same level of satisfaction to the consumer. When these combinations are plotted on this graph from A to E, which are these, and a curve is passed through these pointers, we obtain our indifference curve. Every point on the indifference curve IC represents an equal amount of satisfaction to the consumer. ठीक है, इस तरह से आपने इस डायग्राम को एक्सप्लेन करना है। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye now, take care.